Hello friend, welcome to my channel. आज हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातों में ग्रीन टी के फ़ायदे और नुकसान, साथ ही उसके बनाने की विधि और पीने का सही समय के बारे में बात करते हैं। ग्रीन टी में प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और फ़ायदेमंद पॉलीफेनॉल्स मौजूद होते हैं। ग्रीन टी के सेवन से कई तरह के खतरनाक रोगों जैसे कि कैंसर आदि से सुरक्षा मिलती है। साथ ही ब्लीडिंग को रोकने और घाव को भरने के लिए चीनी एवं भारतीय औषधियों में ग्रीन टी का इस्तेमाल किया जाता था। ये पाचन, मानसिक और दिल की सेहत में सुधार लाती है। इससे शरीर के तापमान को भी नियंत्रित रखा जा सकता है। वजन कम करने में ग्रीन टी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद मानी जाती है और लीवर से संबंधित विकारों, टाइप टू डायबिटीज़ और अल्जाइमर रोगों पर भी ग्रीन टी का सकारात्मक असर पड़ता है। अध्ययनों की माने तो ग्रीन टी में उच्च मात्रा में पॉलीफेनॉल्स मौजूद होते हैं, जो कैंसरकारी कोशिकाओं को नष्ट करने एवं उन्हें बढ़ाने, बढ़ने से रोकने में मदद करते हैं। ग्रीन टी कई आम स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों से राहत प्रदान करती है और कई पुराने रोगों और गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं के खतरे को भी कम करती है। अपने कई स्वास्थ्य लाभों के कारण ग्रीन टी आपके स्वास्थ्य के लिए चमत्कार कर सकती है। सिर्फ तीन से चार कप ग्रीन टी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी हो सकती है। जो लोग नियमित रूप से हरी चाय पीते हैं, उनके दिमाग के कार्य करने वाले स्मृति क्षेत्र में अधिक गतिविधि होती है। हरी चाय में मौजूद बायोएक्टिव यौगिकों के कारण न्यूरॉन्स पर सकारात्मक प्रभाव हो सकता है, जिससे अल्जाइमर और पार्किंसंस जैसी बीमारियों की वजह से होने वाली क्षति कम हो सकती है। अपनी स्मृति को बढ़ाने और रोग को दूर करने के लिए बस दैनिक रूप से हरी चाय एक या दो कप पिएं। इसके साथ ही बालों की समस्या को कम करने के लिए भी हरी चाय का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो आपके बालों को समस्याओं को कम कर उन्हें मजबूत करने में मदद करते हैं। ग्रीन टी में विटामिन बी होता है जो दो मुँहे बालों को कम करता है और आपके बालों को नर्म भी बनाता है। इसके साथ ही आपके बालों के कूप को भी मजबूत करता है। ग्रीन टी के गुण बालों के झड़ने को रोकने में मदद करते हैं और नए बालों के विकास को बढ़ाते हैं। ग्रीन टी के कुछ कप हर दिन पीने से आपके बाल झड़ने कम होंगे और फिर बढ़ेंगे। इसके अलावा अपने गीले बालों पर ताज़ा बनी ग्रीन टी लगाकर 10 मिनट के बाद धोने पर रूसी और सूखे सिर जैसी समस्याओं को कम करने में भी मदद मिलेगी। इसका प्रयोग कुछ महीनों के लिए हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर करें।
इसके अलावा ग्रीन टी पीने से दांत स्वस्थ होते हैं और दांतों में कीड़ा लगने की संभावना कम हो जाती है। ग्रीन टी में प्राकृतिक फ्लोराइड, पॉलीफेनॉल्स और कटेचिन्स पाया जाता है, जो प्रभावी ढंग से बैक्टीरिया को मार सकते हैं और दंत क्षय, सांसों की बदबू, दांतों में कीड़ा लगना जैसे विभिन्न प्रकार की परेशानियाँ होने से भी बचा सकते हैं। और कई अध्ययनों ने साबित किया है कि दैनिक रूप से एक कप ग्रीन टी का उपयोग शरीर में वसा, विशेष रूप से पेट के क्षेत्र में शरीर में वसा को कम कर सकता है। यह शरीर में वसा प्रतिशत, शरीर का वजन और कमर की चर्बी को कम कर सकता है। इसके अलावा ग्रीन टी में मौजूद कटेचिन्स शरीर में गर्मी उत्पन्न करता है, जिसके कारण अतिरिक्त कैलोरी जलाने में भी मदद मिलती है। ग्रीन टी शरीर के चयापचय को बढ़ाने में मदद करके वजन घटाने के लिए फायदेमंद हो सकती है। ग्रीन टी में कैफीन होता है और एक प्रकार का फ्लेवोनॉइड होता है जिसे कैटेचिन कहा जाता है, जो कि एक एंटीऑक्सीडेंट होता है। कैटेचिन अतिरिक्त वसा तोड़ने में मदद करता है, जबकि कैटेचिन और कैफीन दोनों शरीर में ऊर्जा को बढ़ाकर शरीर को चुस्त रखने में मदद करते हैं। और साथ ही ग्रीन टी अग्नाशय में इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ा सकती है, रक्त शर्करा के स्तर को नियमित कर सकती है और टाइप वन मधुमेह से पीड़ित लोगों में ग्लूकोज को अवशोषित कर सकती है। टाइप टू मधुमेह में लगातार हो रही रक्त शर्करा में वृद्धि के कारण अक्सर आँखों, दिल और गुर्दे में जटिलताएँ पैदा हो जाती है। ग्रीन टी इस वृद्धि को रोकती है। वास्तव में ग्रीन टी मधुमेह से पीड़ित व्यक्ति के लिए सबसे अच्छी चीज़ों में से है, इसलिए मधुमेह से पीड़ित व्यक्ति को अपने आहार में इसे ज़रूर शामिल करना चाहिए। इसके अलावा ग्रीन टी प्रभावी रूप से रक्त में खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, साथ ही खराब कोलेस्ट्रॉल और अच्छे कोलेस्ट्रॉल के अनुपात में सुधार करती है। इसके अलावा ग्रीन टी के नियमित सेवन से हाई बीपी के खतरे को कम किया जा सकता है। और साथ ही ग्रीन टी में पॉलीफेनॉल का स्तर अधिक होता है, जो कैंसर कोशिकाओं को मारने में मदद करता है और उन्हें बढ़ने से रोकता है। ग्रीन टी में शामिल एंटीऑक्सीडेंट विभिन्न प्रकार के कैंसर जैसे स्तन, प्रोस्टेट, डिंब ग्रंथि, कोलोरेक्टल, अग्नाशय, मूत्राशय, फेफड़े तथा त्वचा, भोजन नलिका और पेट का कैंसर होने के जोखिमों को कम कर सकते हैं। वास्तव में ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट विटामिन सी की तुलना में सौ गुना अधिक प्रभावी है और विटामिन ई की तुलना में 24 गुना अधिक प्रभावी है। दिन में तीन से चार कप ग्रीन टी पीने से कैंसर विरोधी लाभ हो सकते हैं।
और ग्रीन टी में उपलब्ध एंटीऑक्सीडेंट हानिकारक मुक्त कणों से त्वचा की रक्षा करते हैं। ये दीर्घायु को बढ़ावा देकर त्वचा के रोगों का इलाज करते हैं। साथ ही उम्र के बढ़ने के विभिन्न संकेतों के खिलाफ लड़ाई में मदद करते हैं। यही कारण है कि ग्रीन टी कई सौंदर्य उत्पादों में इस्तेमाल की जाती है। हरी चाय में फ्लोराइड अधिक मात्रा में होता है, जो हड्डियों की शक्ति को बनाए रखने में मदद करता है। हरी चाय की नियमित खपत हड्डियों के फ्रैक्चर के जोखिम को कम करती है। हड्डियों के घनत्व की हानि हरी चाय में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और सूजन कम करने वाले गुणों के कारण नहीं होती है। यह हड्डी की निर्माण कोशिकाओं की गतिविधियों को बढ़ाने में मदद करती है और अस्थि घनत्व को बनाए रखने हेतु हरी चाय रोज पिएं। अब हम ग्रीन टी पीने के सही समय के बारे में बात करते हैं। सुबह सबसे पहले ग्रीन टी लेने से बचें और नाश्ते से पहले इसे ना लें। नाश्ते और दोपहर के भोजन के एक घंटे बाद हरी चाय पिएं। हरी चाय को देर रात ना पिएं क्योंकि इसमें सम्मिलित कैफीन अनिद्रा का कारण बन सकती है। कम से कम आधे घंटे व्यायाम से पहले हरी चाय पीने के लिए कहा जाता है। यह पाया गया है कि हरी चाय आपके प्रदर्शन के स्तर में सुधार लाती है और आपके स्टेमिना को बढ़ाती है। ग्रीन टी को कभी खाली पेट ना पिएं। ग्रीन टी पीने से हमारा शरीर अंदर से स्वच्छ होता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। ग्रीन टी को सुबह खाली पेट नहीं पीना चाहिए क्योंकि इसमें होता है कैफीन, जो हमारे गैस्ट्रिक जूस को पतला कर देता है, हमारे पेट और स्प्लीन को प्रभावित करता है। ग्रीन टी पीने का सही समय क्या है? अच्छे परिणामों के लिए खाना खाने के आधा घंटे पहले या खाना खाने के एक घंटे बाद ग्रीन टी पीना चाहिए। खाना खाने के तुरंत बाद ग्रीन टी ना पिएं क्योंकि ग्रीन टी में उपस्थित कैफीन पाचन प्रभावित करता है और पोषक तत्वों को शरीर में अवशोषित होने से रोकता है। दिन में सिर्फ दो या तीन कप ही ग्रीन टी पीना चाहिए क्योंकि ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट और फ्लेवेनोइड्स प्रचुर मात्रा में होते हैं। इसका सेवन अधिक मात्रा में करेंगे तो शरीर में विषैले तत्वों की मात्रा बढ़ती है और इससे आपका लीवर प्रभावित हो सकता है। ग्रीन tea banane के लिए पहले पानी उबाल लें, फिर एक कप में ग्रीन टी की पत्ती या टी बैग डाल दें। एक कप के लिए एक चम्मच पत्ती या एक टी बैग डालें। फिर सीधे उबला हुआ पानी इस कप में डालें। एक बार चाय को हिला लें। डेढ़ से दो मिनट तक चाय के कप को ढक दें। दो मिनट से ज़्यादा रखने पर चाय कड़वी हो सकती है। इसके बाद चाय को छान लें या टी बैग को निकाल दें।
green tea में कैफीन होता है, इसलिए ग्रीन टी की अधिक मात्रा लेने से कुछ लोगों में अनिद्रा, पेट की खराबी, उल्टी, दस्त और अक्सर पेशाब आने जैसी परेशानियां हो सकती है। ग्रीन tea में टैनिन होते हैं, इसलिए यदि आप खाना खाने खाने से पहले ग्रीन tea पीते हैं तो आपको पेट में दर्द, मिचली या कब्ज भी हो सकता है। ग्रीन चाय में कटेचिन्स के कारण भोजन से आयरन के अवशोषण में कमी हो सकती है। और यदि आप दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो आपको सुनिश्चित करना चाहिए कि ग्रीन चाय किसी भी दवा के साथ हस्तक्षेप ना करे। तो वज़न कम करने के लिए ग्रीन tea पर पूरी तरह निर्भर रहना उचित नहीं है, बल्कि इसके साथ सही डाइट, नियमित व्यायाम और योग भी ज़रूरी है। व्यक्ति को अपने स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। और इसके साथ ही गर्भावस्था के दौरान ग्रीन टी के सेवन से पहले डॉक्टरी सलाह ज़रूर लें। इसमें कैफीन होता है और गर्भावस्था के दौरान 300 मिलीग्राम से ज़्यादा कैफीन का सेवन गर्भावस्था की अवधि को बढ़ा सकता है। तो फ्रेंड, इस तरह से स्वास्थ्य से जुड़ी इतनी ही बातें और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।